खर्पतवार भी फसल के बहुत बड़े दुश्मन हैं एक तो ये फसल के लिए उपलब्द खाद, और वरक, पानी, धूप और हवा का उपभोग तो करते ही हैं साथ ही फसल के लिए हानिकारक कीडे और बीमारियों को भी आश्ट्रे देते हैं इसलिए समय समय पर निराई गुड़ाई कर खर्पतवार निकालते रहें उत्पादक्ता बढ़ाने के लिए जरूरी है कि फसल पर कीडे, बीमारियों और खर्पतवार का प्रकोब कम से कम हो इसके लिए समय समय पर खेत का निरीक्षन करते रहें अगर रोग ग्रस्त पौधे दिखाई दें तो उन्हें उखाड कर जला दें खड़ी फसल में दीमक का प्रकोब दिखाई दें तो चार लीटर क्लोर पाईरी फॉस को सावधानी पूर्वक पचास से साट किलो मिट्टी या बजरी में मिला कर खेत में छिटकें और सिचाई कर दें कर दो बाईरी में दें दें तो उन्हें प्रकोब दें साट कर दो जाँ को